आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज एक फल व औषधि इसकी चर्चा करेंगे। मित्रों, अमरूद का प्लांट आप देख रहे होंगे और अमरूद के प्लांट के साथ आप देख पा रहे होंगे इसके सुंदर फूल और उनका पॉलिनेशन मधुमक्खियों के द्वारा और पॉलिनेशन के बाद बनने वाले इनके फ्रूट्स। मित्रों, इस प्लांट के सभी प्लांट पार्ट्स औषधीय गुणों के लिए उपयोग में आते हैं। इसके पत्र आप अगर जूस बनाकर सेवन करते हैं तो कॉन्स्टिपेशन को दूर करते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम जो हमारे श्वसन तंत्र है उसके कफ को निकालने का कार्य करते हैं, कंजेशन को दूर करने का कार्य करते हैं। इसके पके हुए फल पित्त के शमन के लिए उपयोग में आते हैं और वो भी लेक्सेटिव का कार्य करते हैं, पेट के कॉन्स्टिपेशन को दूर करते हैं। पके हुए फल के अंदर फाइबर ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है जो अल्सर से हमें प्रोटेक्ट करता है। गैस्ट्रिक अल्सर की समस्या हो गई हो उसको दूर करता है, नेचुरल एंटीडोट का कार्य करता है। इसके पत्र में भी अल्सर को हील करने की और एंटा एसिड की प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर होती हैं। एसिडिटी को न्यूट्रलाइज करने की क्षमता इसके पत्र के जूस के अंदर और पके हुए फल के अंदर होती है। पित्त का शमन करने वाला होता है। वहीं कच्चा फल अगर खाते हैं तो कच्चा फल पित्त को बढ़ाता है और पित्त के बढ़ने से बुखार भी करता है। कई बार आपने देखा होगा छोटे छोटे बच्चे ज़्यादा मात्रा में कच्चे फल का सेवन कर लेते हैं तो उनमें बुखार हो जाता है। तो ऐसी कंडीशन अगर है तो हमें इससे बचना चाहिए। मित्रों, इसकी छाल का उपयोग इंटेस्टाइन के अंदर होने वाले कीड़ों को दूर करने के लिए, डायरिया या डिसेंट्री की समस्या हो उससे निराकरण करने के लिए हाई कंटेंट ऑफ टेनिन्स पाए जाते हैं, पेक्टिन्स पाए जाते हैं जो डायरिया और डिसेंट्री से हमें निजात दिलाते हैं। इस बार्क का आप डिकॉक्शन बनाकर सेवन कर सकते हैं। मित्रों, ये जो छाल आप देख रहे हैं, शरीर के अंदर अगर इंटरनल Bleeding हो गई हो तो उस अवस्था में भी पाँच ग्राम छाल लेकर काढ़ा बनाकर शहद मिलाकर सेवन करना चाहिए। इंटरनल Bleeding किसी भी कारण से हो उसको दूर करता है। साथ ही आंखों में रेडनेस भी हो जाती है जो कि पित्त के बढ़ने के कारण भी होती है, उसको दूर करता है। शरीर के मिनरल्स की कमी को पूरा करता है, कैल्शियम लेवल को बढ़ाने का कार्य करता है और पोटेशियम भी इसके अंदर पाया जाता है जो रिलैक्सेशन का कार्य करता है। मित्रों, इसका जो फल होता है वो रिच कंटेंट ऑफ आयरन उसके अंदर होता है जो कि आयरन और विटामिन्स पाए जाते हैं। शरीर के अंदर आयरन का नेचुरल कमी को पूरा करने वाला होता है, अनीमिया की कंडीशन से बचाने वाला होता है और आसानी से क्योंकि टेस्टी होता है तो हम उसको खा भी पाते हैं। और आर्टिफिशियल आयरन की टैबलेट्स जो हम लेते हैं कई बार गैस्ट्रिक इरिटेशन कॉज करती हैं, वोमिटिंग भी कॉज करती हैं, उनको लेने में असहजता होती है। तो ऐसे व्यक्ति अमरूद का पका हुआ फल के सेवन करें। आयरन का कंटेंट आपकी आयरन लेवल को बढ़ाएगा, हेमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाएगा और अनीमिया से आपको बचाएगा। साथ ही इसके फल को आप भून लीजिए और भून कर आप सेंधा नमक बन लगाकर इसका सेवन कीजिए। न्यूमोनिया को दूर करता है। शरीर के अंदर सांस लेने में समस्या हो गई हो, लंग्स में कंजेशन हो गया हो, ब्रोंकाइटिस की समस्या हो, कफ भर गया हो, उसको बाहर निकाल आपके लंग्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, ताकत देता है, लंग्स को मजबूत बनाता है। मित्रों, इसके पत्र का आप ग्रीन टी बनाकर सेवन कीजिए। किसी भी प्रकार की कफ और कोल्ड की समस्या को दूर करेगा और साथ ही आपकी चेहरे की कांति भी बढ़ाने का कार्य करता है। एंटीऑक्सीडेंट्स इसके अंदर होते हैं। एजिंग के बाद चेहरे पे रिंकल्स का आ जाना, झुर्रियों का हो जाना या फिर मुहासे जैसी अगर कोई समस्या है उसको भी इसकी ग्रीन टी दूर करती है। हेयर कंडीशनिंग के लिए भी आप इसके पत्रों का, इसकी छाल का काढ़ा बनाकर अपने बाल को धोइए। आप देखेंगे कि सिल्की ब्लैक हेयर्स आपके हो जाते हैं और बालों के अंदर होने वाली जो खुजली है वो भी दूर हो जाती है। स्कैल्प की डेड स्किन को रिमूव करने का भी ये कार्य करता है। तो कॉस्मेटिक पर्पज़ के लिए, body के न्यूट्रिएंट्स की कमी को पूरा करने के लिए, हॉर्मोन्स को रेगुलेट रखने के लिए आप इसको ना केवल फल समझें बल्कि औषधि के रूप में भी आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, आजकल व्यसन की समस्या बहुत कॉमन है। आसानी से आप देखेंगे कि कहीं भी कोई ना कोई व्यक्ति किसी न किसी व्यसन में संलग्न रहते हैं, हो जाते हैं। तो भांग का नशे को दूर करने के लिए 10 से 15 एम एल इसके पत्र का जूस बनाकर हमें सेवन करना चाहिए, पीना चाहिए। भांग का नशा दूर हो जाता है और किसी भी नशे की जो क्रेविंग होती है, चाहे शराब पीने का लत हो, वो भी धीरे-धीरे कम हो जाती है। तो डी एडिक्शन के लिए आप इसके पत्र का सुरस का इस्तेमाल कीजिए। मित्रों, इसके पत्र का सुरस, इसके leaves का जूस वर्टाइगो की समस्या हो, चक्कर आने की समस्या हो, उसको ठीक करता है। वर्टाइगो ब्लड प्रेशर के बढ़ने से भी आ जाता है। कानों के अंदर, मिडल ईयर के अंदर अगर बैलेंस प्रॉपर ना हो गया हो, उसके कारण भी आ जाता है। तो कई कारण से जो आने वाले चक्कर हैं उसको ये दूर करता है। हार्मोनल लेवल पे इसकी एक्टिविटी देखी जाती है, बहुत ही सेफ़ है। पेट की समस्याओं के लिए तो आप यूज़ करते हैं, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स के लिए, रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, एंडोक्राइन लेवल पे हार्मोन को रेगुलेट करने के लिए, कॉस्मेटिक पर्पज़ के लिए आप इसको अपने स्वास्थ्य के संवर्धन के लिए उपयोग में लाते हैं। इन्हीं बातों के साथ कल हम फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ सुबह साढ़े छः बजे। अपनी क्वेरीज़ के लिए और अधिक जानकारी के लिए आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, आप हमसे ईमेल के माध्यम से कम्युनिकेशन कर सकते हैं। आवश्यकता अनुसार आप हमें कॉल करके भी अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।